नमस्कार and I welcome you all to world affairs. मैं हूं prashant dhawan. नाउ ये बात आप सबको पता है कि भारत में मोबाइल फ़ोन्स की मैन्युफैक्चरिंग, स्मार्टफोन्स की मैन्युफैक्चरिंग धीरे धीरे बढ़ रही है और उम्मीद है कि जैसे जैसे बहुत सारे जो कंपोनेंट्स हैं, जैसे कि स्क्रीन हो गया या फिर इवन बैटरीज है, ये जब हम इंडिया में मैन्युफैक्चर करेंगे तब मोबाइल फ़ोन के प्राइसेस धीरे धीरे भारत में नीचे भी जाएंगे। मगर हाल ही में क्या हुआ कि google ने ये चेतावनी दी है भारत को कि अगर google की नहीं सुनी गई Android ऐप्स के मामले में तो भारत में स्मार्टफोन्स बहुत ज़्यादा महंगे होने वाले हैं। यहाँ पर आप देख पाओगे Google warns of smartphones turning more expensive for Indian consumers. इतना ही नहीं है, google ने यह भी कहा है कि भारत में इंटरनेट को लेकर जो तरक्की हुई है उसमें हो सकता है कि हम कई साल पीछे चले जाएं अगर google की बात नहीं सुनी गई। अब आप यहाँ पर कहोगे मगर google को क्या इशू हो गया, यहाँ पर प्रॉब्लम क्या है, समझाता हूँ आपको। सबसे पहले तो ये जान लो कि कंपटीशन कमीशन ऑफ इंडिया क्या है और ये इतना ज़रूरी क्यों है। नाउ ये है आपके सामने कंपटीशन कमीशन ऑफ इंडिया की बिल्डिंग दिल्ली में। बड़ी सादी सी बिल्डिंग है, मैं भी कई बार गुजरा हूँगा इसके सामने से, मगर इस साधारण सी बिल्डिंग में ना बहुत ही इंपॉर्टेंट फैसले होते हैं इंडिया की मार्केट को लेकर। नाउ मैं आपसे एक बहुत ही सिंपल सवाल पूछना चाहूँगा, क्या आप लोग नहीं चाहेंगे कि कल को भारत के डेवलपर्स अपनी यूनिक ऐप्स बनाएं और ये बहुत ज़्यादा फेमस हो और ये ऐप्स कोर बिजनेस से रिलेटेड हो, जैसे कि ईमेल, सर्च इंजन या फिर इवन यूपीआई पेमेंट वाली ऐप्स? ऑफ कोर्स आप चाहोगे, आप चाहोगे कि भारत में लगातार इनोवेशन होती रहे। तो कंपटीशन कमीशन ऑफ इंडिया का भी मेन काम यही है कि इंश्योर करना कि एक बड़ी कंपनी के पास जब बहुत सारा पैसा आ जाए तब वो कुछ ऐसे पैतरे ना अपना ले जिसकी वजह से उनकी पूरी मोनोपोली हो जाए, पूरी मार्केट को वो कब्जाने की कोशिश करे। और कंपटीशन कमीशन ऑफ इंडिया ने हाल ही में दो बड़े फाइन लगाए हैं google पर, एक अराउंड 1300 करोड़ रुपीस का, एक रफली 900 करोड़ रुपीस का फाइन है। ये दोनों fine competition commission of India ने google पर इसलिए लगाए हैं क्योंकि google ना Android जो उनका मेन सॉफ्टवेयर है उस पर लगातार अपनी ही ऐप्स प्री इंस्टॉल कर रहा है और इससे कल को नए प्लेयर्स ऐप्स की मार्केट में इतना आ नहीं पाएंगे। और अगर आप सोच रहे हैं वेल इतनी ऐप्स थोड़ी ना है google की, अरे यहाँ पर आप देख पाओगे आज के समय google अर्थ इनका जो मैंने ब्राउज़र खोल रखा है, क्रोमबुक ये इनका, जो आप यूट्यूब पे जिसमें मैं वीडियो डाल रहा हूँ आप लोग सुन रहे हैं ये google का, उसके अलावा google प्ले का मेन इनका मार्केट प्लेस भी है, वो लोग भी ये खुद चलाते हैं। उसके अलावा google फोटोज़ भी आ गया, बिल्कुल google फोटोज़ भी आपने देखा होगा मोबाइल फ़ोन पे आ चुका है। फिर उसके अलावा ये लोग Google flight, Google fit, Google fonts, basically कोई भी चीज़ आप इमेजिन कर सकते हैं, किसी भी चीज़ की आप इमेजिन कर सकते हैं ऐप होनी चाहिए बेसिक यूटिलिटी के लिए, google वो ऐप बना के बैठ गया है। और इनमें से बहुत सारी ऐप्स प्री इंस्टॉल्ड होती है नए Android phones में। अब प्रॉब्लम देखो यही है कल को मान लो और बहुत सारी कंपनियां, इवन कोई मोबाइल फ़ोन मैन्युफैक्चरर है, उसको खुद की ऐप्स डालनी है, वो सोचेगा यहाँ पर google ने तो मेरे लिए कोई जगह ही नहीं छोड़ी। उसके अलावा google ना अपनी ऐप से समझौता करने को तैयार नहीं है। काफ़ी बार कई मोबाइल फ़ोन मैन्युफैक्चरर्स या फिर इवन कुछ थर्ड पार्टी कंपनीज होती है, वो कहती हैं कि आप ना ब्राउज़र अपना मत डालो या फिर ईमेल की ऐप अपनी मत डालो या फिर कोई ना कोई कहीं पे ना you know even Google पे को इतना प्रमोट मत करो। मगर google एडमेंट है। google का सिंपल ये कहना है कि हमारी ऐप्स हम खुद बनाते हैं, स्टेट ऑफ द आर्ट होती है और हमारे सॉफ्टवेयर पे ये आराम से फंक्शन करने के लिए बनाई गई होती है। उसके अलावा ये जो ऐप्स प्री इंस्टॉल करके हम देते हैं ना, इसमें कस्टमर का ही फायदा है, क्योंकि कल को ये ऐप्स नहीं होंगी, कस्टमर इधर उधर घूमेगा, कुछ कस्टमर्स खराब ऐप्स भी डाउनलोड कर लेंगे, उनकी सिक्योरिटी खतरे में आ जाएगी। तो google के हिसाब से ना जो ये लोग कर रहे हैं, चाहे इससे मोनोपोली भी क्यों ना पैदा हो रही हो, google के हिसाब से google कस्टमर का ध्यान रख रहा है। और अगर कोई आज के समय डिमांड करता है कि एक Android phone में ना फॉर्क सिस्टम होना चाहिए, फॉर्क्स क्या होते हैं ये मैं आपको बताता हूँ, बहुत ही यूनिक सिस्टम है। फॉर्क्स एक कॉन्सेप्ट है। कई मोबाइल फ़ोन मैन्युफैक्चरर्स, कई कंपनियों ने ये कहा है google को कि आप एक काम करो, वेरियस टाइप के Android सॉफ्टवेयर डेवलप करना स्टार्ट कर दो। कुछ Android सॉफ्टवेयर आप ऐसे डेवलप करो जहां पर मोबाइल फ़ोन का जो मेकर है, जो हैंडसेट क्रिएट कर रहा है, वो अपने हिसाब से ऐप्स डालेगा, आपकी प्री इंस्टॉल्ड ऐप्स नहीं होंगी। अब google ऐसे विचार से ही डरता है कि नहीं नहीं, यहाँ से तो हमारी जो मोनोपोली है ख़त्म हो जाएगी। और यहाँ पे अगर आप सोच रहे हैं कि google तो यार ठीक है, अच्छा काम ही कर रहा है कस्टमर के लिए, तो वैसे मैं आपको बता दूं, कभी भी ना मोनोपोली मत होने देना मार्केट में। जैसे ही एक आदमी की मोनोपोली हो गई, फिर वो आदमी अपनी पावर को अब यूज़ करेगा। हालांकि google ने अभी तक ऐसा कुछ किया नहीं है। बहुत सारी बड़ी-बड़ी कंपनियां हैं, ये इनिशियली अपनी जो सर्विस है फ्री में देती है, बाद में पैसे चार्ज करना स्टार्ट कर देती है। अमेज़न का मुझे याद है, अमेज़न प्राइम एक टाइम पे बड़ा सस्ता हुआ करता था, शायद इनिशियली इन्होंने फ्री में भी दिया था, बाद में थोड़ा और पैसे बढ़ा दिए। आज के समय आप अगर देखो अमेज़न प्राइम की मेंबरशिप कितनी महंगी पड़ती है। सेम चीज़ें आप और जगह भी देखोगे। और अगर मान लो google इसी तरीके से अपनी ऐप्स को बढ़ाता रहता है और पूरी ऐप मार्केट को कब्जा लेता है, तो कल को आप बताइए क्या चीज़ रोकती है google को कि हर महीने आपसे ये सौ रुपये चार्ज करे, किस बात को लेकर कि google ऐप स्टोर का आपको हम एक्सेस देंगे, इसी बात के सौ रुपये दो। ऑलरेडी यूट्यूब पे हम देख ही चुके हैं, आपने देखा होगा चैनल्स पर खूब सारी एड्स वगैरह आती रहती है और एड से बचने के लिए आपको यूट्यूब को पैसा देना पड़ता है। हालांकि मैं ये कहूँगा, मैं अपने चैनल पर बहुत बहुत कम एड्स डालता हूँ, उतनी ऐड डालता हूँ कि जिससे अपना चैनल चलता रहे, ज़्यादा ग्रीड के चक्कर में आप पे एड्स फेंकता नहीं हूँ। मगर मैं एक इंडिविजुअल हूँ, google एक प्रॉफिट मेकिंग कंपनी है जिसको कॉन्स्टेंटली ग्रो करना है, उसका एक ही मकसद है और एक्सपेंशन और एक्सपेंशन।
अब google ने देखो कंपटीशन कमीशन ऑफ india की जो भी पेनल्टीज हैं उसको लेकर ये कहा है कि देखिए हमारा सॉफ्टवेयर है, हम अपने हिसाब से यहाँ पर ऐप्स डालेंगे, कुछ यहाँ पे कंपटीशन क्रिएट करने के लिए एक इवन फील्ड क्रिएट करने की कोशिश करी, अलग-अलग सॉफ्टवेयर बनाने को हमको बोला, तो इससे अंत में क्या होगा कि स्मार्टफोन्स भारत में और एक्सपेंसिव हो जाएंगे। इनका कहना यह है कि अभी तक ना हमारी ऐप्स ने सारी रिक्वायरमेंट संभाल रखी है, कल को हमारी ऐप्स नहीं होंगी तो मोबाइल फ़ोन मैन्युफैक्चरर खुद अपने पैसे लगाकर ऐप्स को डेवलप करेंगे, उनको अपडेट करेंगे। एंड में क्या होगा कि सारी जो कॉस्ट है ये जाएगी एंड यूजर पर। और इसलिए google ने ये कहा है कि जो फाउंडेशनल डिसरप्शंस हो रहे हैं इससे कई साल पहले चला जाएगा भारत डिजिटल इनिशिएटिव के मामले में। और इसीलिए अब google सीधा पहुंच चुका है सुप्रीम कोर्ट में। सुप्रीम कोर्ट अब बात सुनेगा google की कि जी कंपटीशन कमीशन ऑफ india यहाँ पर ठीक कह रहा है या फिर google ठीक कह रहा है कि इनको एक बार को अपनी मोनोपोली रखने का हक भी है, क्योंकि इससे लॉन्ग टर्म में कस्टमर को ही बेनिफिट होगा। और google की आर्ग्यूमेंट का मेन क्रक्स ये है कि आज के समय google की वजह से ही, क्योंकि देखो आम आदमी आईफोन तो खरीदता ना, आईफोन आपके सामने ही है, काफ़ी एक्सपेंसिव होता है, फिर आपको ऐप्स भी काफ़ी बार वहाँ पर परचेज करनी पड़ती है उनके स्टोर से। तो ये लोग कह रहे हैं कि आज के समय ना google के ऐप्स और सॉफ्टवेयर की वजह से ही एक फुल्ली फंक्शनल स्मार्टफोन छः हज़ार रुपये से भी कम में बहुत से ब्रांड्स ऑफर कर पा रहे हैं। तो इनका कहने का मतलब ये है कि जो आदमी पैंतीस हज़ार का फ़ोन परचेज कर रहा है वो कल को पैंतीस हज़ार पाँच सौ भी पे कर देगा, मगर जो आदमी छः सात हज़ार रुपये का फ़ोन वो टारगेट करता है, वो उसे परचेज करना होता है, कल को वो फ़ोन हो गया अगर दस हज़ार रुपये का तो उसको पीड़ा होगी। तो यहाँ पर मैं आपसे जानना चाहूँगा कि आपका क्या मानना है कि क्या कंपटीशन कमीशन ऑफ india यहाँ पर ठीक है, या फिर आप मानते हैं कि नहीं google को अपनी मोनोपोली बनाने दो, कल को google थोड़ा बहुत अगर मांगता भी है वो पे कर देंगे। अगर google को फोर्स किया गया कि ये अलग अलग टाइप के सॉफ्टवेयर बनाएं वेरियस ब्रांड्स के लिए तो उससे इन दी एंड कियोस्क मच जाएगा। लिखिएगा इसके बारे में कमेंट सेक्शन में, मैं जेन्युइनली जानना चाहूँगा आपका ओपिनियन। और फाइनली यहाँ पर मैं ये भी ऐड कर दूं कि आप किसी भी एग्जाम की तैयारी कर रहे हैं, चाहे एसएससी, बैंक, upsc, आप सिंपली परचेज कर सकते हैं Unacademy के क्वालिटी कोर्सेज, जिससे घर बैठ के आप तैयारी कर पाएंगे। और ये कोर्सेज परचेज करने के लिंक्स नीचे आपको मिलेंगे इस वीडियो के कमेंट सेक्शन में, यहाँ पे कमेंट पिन होगी। अब फॉर एग्जांपल आपको परचेज करना है upsc का कोर्स, तो upsc के लिंक पर जाइए और यहाँ पे आप परचेज कर पाएंगे Unacademy का upsc कोर्स, जिससे प्रीलिम्स और मेंस जो है आपका ये प्रॉपरली कवर हो जाएगा। ये कोर्सेज आपको मिलते हैं छः महीने, तीन महीने, नौ महीने, बारह महीने और इवन छत्तीस महीने के लिए। मगर जो प्राइसेस यहाँ पर लिखे हैं ये कभी भी पे मत कर देना। सिंपली यहाँ पर कोड यूज करिए P D ten and the prices will start falling. सीधा फ्लैट टेन परसेंट आपको डिस्काउंट मिलेगा। So use the code P D ten and save money. So इसी नोट के साथ ये है वीडियो का अंत। Thank you for listening and as always God bless you all.